मुद्दा एक ही है, rahul Gandhi, और मुद्दा गरम भी है, क्योंकि जिस तरीके से सूरत कोर्ट में दोषी करार दिए जाने के बाद rahul Gandhi की संसद सदस्यता रद्द हो जाती है। जैसे देखा जाता है कि rahul Gandhi लगातार नीरव मोदी पर हमलावर दिखाई देते हैं, Lalit modi पर हमलावर दिखाई देते हैं, mehul choksi पर हमलावर दिखाई देते हैं। लगातार उन्होंने उन्हीं भगोड़ियों को लेकर मोदी सरनेम की बात की थी, लेकिन यहाँ घिर जाते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर, क्योंकि उनका नाम भी मोदी से ही जुड़ा हुआ है, उनका नाम भी मोदी है। अब ऐसे में ये सरनेम मोदी बहुत बवाल मचा रहा है। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। अब rahul Gandhi मोदी सरनेम को लेकर घिर चुके हैं, जिसको लेकर lalit modi ने तो खुलासा कर दिया है। Lalit modi ने अपनी चुप्पी तोड़ दी है, देश में मौजूद नहीं है, भगोड़े साबित हो चुके हैं और विदेश में बैठते हुए rahul Gandhi को चुनौती दे रहे हैं और धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं। Lalit modi कहते हैं कि वो rahul Gandhi को ब्रिटेन की कोर्ट में घसीटेंगे, वहां उनके खिलाफ केस दर्ज करेंगे और कितना पैसा उन्होंने विदेश में जमा किया हुआ है और कितना भ्रष्टाचार rahul Gandhi और कांग्रेस में भरा हुआ है, ये सब चीजें उजागर करेंगे। यहाँ साफ तौर पर देखा जाए कि lalit modi जो इतने वक्त से चुप था और जो जनता का पैसा लेके भाग चुका है, अब ऐसे में वो rahul Gandhi पर मुकदमा दर्ज करने की बात करता है। अब यहाँ पर देखा जाए तो कांग्रेस की तरफ से तमाम लोग ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ये सरासर गलत है, जिस तरीके से lalit modi बोल रहा है वो किसी के इशारों पर किया जा रहा है। अब lalit modi सामने आ जाता है, भगोड़ा होने के साबित भी अपने दोषों को तो वो सही नहीं कर पाता, लेकिन rahul Gandhi पर दोष पर दोष लगाता रहता है और किस तरीके से उनका गुरूर तोड़ने के लिए, अ, lalit modi अपनी आवाज़ बुलंद करता है। वहीं पर यह कहा जा रहा है कि क्या rahul Gandhi मोदी सरनेम को लेकर जो घिर चुके हैं, तमाम भारतीय जनता पार्टी जो उन्हें निशाने पर ले रही है, अब क्या नीरव मोदी और mehul choksi की भी बारी है? क्योंकि ये दो शख्स और बच जाते हैं जो भगोड़े साबित हो चुके हैं और जनता का पैसा खा के बैठे हैं। इनमें से किसी एक के पीछे भी मोदी सरनेम लगता है, तो अब ऐसे में क्या नीरव मोदी और mehul choksi rahul Gandhi के खिलाफ केस दर्ज करेंगे? क्योंकि rahul Gandhi इन्हीं को लेकर तो संबोधन कर रहे थे, लगातार इन्हीं भगोड़ियों की तो बात कर रहे थे जिसके तहत उनकी संसद सदस्यता रद्द हो जाती है। अब ऐसे में इस मुद्दे को लेकर आपका क्या कहना है? क्या वाकई नीरव मोदी भी बोलते हुए नजर आएंगे, mehul choksi भी अपनी आवाज खोलेंगे? जिस तरीके से lalit modi ने हमला किया है rahul Gandhi को लेकर, क्या अब ये दो शख्स भी सामने आएंगे? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।